नमस्कार दोस्तों, Facts Express में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए एक नया वीडियो लाए हैं जिसका टाइटल है ten golden rules for investing. Channel subscribe करते समय इस बेल बटन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिले आपके पास सबसे पहले। पहला रूल है निवेश के उद्देश्यों को लेकर स्पष्टता। जब भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि मैं किस चीज़ के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ। अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए पैसा लगाना है तो आप इक्विटी में नहीं जाएंगे, आप बॉन्ड फंड में जाएंगे, लिक्विडिटी में जाएंगे। लेकिन अगर आपका लॉन्ग होराइजन है, मान लीजिए बीस पच्चीस साल का है या कम से कम दस साल का है, तो आप इक्विटी में जाएंगे। तो अगर आपने गलत डिसीज़न ले लिया तो आपका रिटर्न भी उस तरीके से प्रभावित हो सकता है और रिस्क प्रोफाइल आपकी बढ़ सकती है। इन्वेस्टिंग का दूसरा रूल है इन्वेस्टमेंट प्लान की सही जानकारी होना। इन्वेस्टमेंट एक झटके में नहीं होता, इसके लिए सही प्लानिंग और अनुशासन भरी कोशिश की ज़रूरत होती है। अच्छा रिटर्न पाने के लिए ये मायने नहीं रखता कि कितना बड़ा या छोटा अमाउंट इन्वेस्ट किया जा रहा है, बल्कि मुख्य ज़रूरत ये होती है कि जिस प्लान में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उसकी स्पष्ट समझ हासिल की जाए। इसके लिए निवेश से पहले अच्छी तरीके से रिसर्च करें, उस प्लान पर टिके रहें और पूरी तरीके से स्पष्ट हों। इन्वेस्टिंग का सबसे इम्पॉर्टेंट रूल है diversification. आपको अपना सारा पैसा एक जगह नहीं लगाना चाहिए, यहाँ तक कि शेयर बाज़ार में भी पूरा पैसा नहीं लगाना चाहिए। सपोज़ आप हाई रिस्क इन्वेस्टर हैं और आप साठ सत्तर परसेंट तक शेयर बाज़ार में पैसा लगाते हैं, लेकिन कुछ पैसा गोल्ड में, कुछ लिक्विड में और कुछ आपको रियल एस्टेट में लगाना है। उसके अलावा जो आप इक्विटी में भी पैसा लगा रहे हैं वो आप अलग अलग सेक्टर में, अलग अलग कंपनियों में पैसा लगाएं। एक छोटा diversification हो लेकिन फोकस्ड हो और उसकी आप पूरी प्लानिंग कर सकें और इन्वेस्टमेंट आप उसको ट्रैक कर सकें। इन्वेस्टमेंट का चौथा रूल है कि आप अपना दिमाग लगाएं, अपनी बुद्धि लगाएं। कोई सुनी सुनाई बातें, टीवी या न्यूज़ एंकर्स जो बोलते हैं उस पर विश्वास ना करें, कोई टिप्स फॉलो ना करें। आपके पास जितना ज्ञान है उसको आप और बढ़ाएं। आप यूट्यूब देखें, गूगल देखें और वो सारी जानकारी प्राप्त करें। उसकी ए जी एम पे जाएं, आप वो जो उसके इंटरव्यूज़ देखें उस शेयर्स के, और फिर उसके बाद में आप एक डिसीज़न लें। इन्वेस्टमेंट का एक बहुत ही अच्छा रूल है कि आप टाइम मत करें मार्केट को। ये कोई नहीं जानता है कि अब कितना गिरेगा या अब कितना नीचे जाएगा या इतने समय में ही लेंगे, क्योंकि ये स्टॉक नहीं जानता है कि आपने उसको ले रखा है, ये आप जानते हैं कि मैंने ये स्टॉक ले रखा है। तो आपको जब भी कोई अच्छा स्टॉक एक अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहा है आपको ले लेना चाहिए। आप मार्केट को टाइम नहीं कर सकते। जीवन की तरह इन्वेस्टमेंट में भी डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है। जिस प्रकार से जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं और एक जो एक मजबूत व्यक्ति होता है, दृढ़ इच्छा शक्ति वाला, वो सारे झंझावत को पार कर लेता है। उसी प्रकार से मार्केट भी हमेशा अप्स एंड डाउन्स होते हैं। आपको नियम के साथ में अनुशासित होना है और समय के साथ में पैसा लगाना है। एक सिस्टमेटिक अप्रोच जो होती है, स्टैगर्ड वे में पैसा लगाएंगे तो आपको हमेशा सफलता ही मिलेगी।
Investment का एक सबसे ज़रूरी रूल है, जो कि सातवां रूल है, कि अपने फैसलों पर emotions को ना हावी दें। वैसे शेयर बाज़ार में फियर और ग्रीड से ही भरा हुआ है, लेकिन आप अपने फियर और ग्रीड पे जितना काबू पा लेंगे आप उतना सफल होंगे। आप कोई भी जब स्टॉक सिलेक्शन कर रहे हैं तो उसको बहुत लालच में ना लें, और मान लीजिए जब वो नीचे जा रहा है तो उसको एकदम से पैनिक में ना बेचें। आप एक अपना जो आपने चुन रखा है स्टॉप लॉस, उसकी तरह आप काम करें और एक अनुशासित वे में काम करें। एकदम से आपको एक ही दिन में अमीर हो जाना है ऐसा आप अप्रोच लेके ना चलें, अव्यवहारिक रिटर्न ना रखें। शेयर बाज़ार भी कुछ फार्मूलों पे चलता है, कंपनीज़ में ही पैसा लगता है, तो समय के साथ में आप पैसे को बढ़ने दें, जिससे कहा जाता है कि slowest is the fastest way to become rich. तो जो दस बारह परसेंट का रिटर्न है, तेरह परसेंट का, वो बहुत अच्छा रिटर्न है। आप किसी पेन्नी स्टॉक में जाके एकदम से करोड़पति बनने की कोशिश ना करें, क्योंकि करोड़पति कम रोडपति आप ज़्यादा हो सकते हैं। इन्वेस्टिंग का नौवां नियम है कि अपने ज़रूरत का पैसा ना लगाएं। देखिए, जो भी पैसा आप लगा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप फ्यूचर ऑप्शन में सारा पैसा आपने ज़रूरत का लगा दिया और आपको वो एजुकेशन का चाहिए था या होम लोन का इंस्टॉलमेंट भरना था, तो ऐसा पैसा लगाएंगे और आप लेवरेज पोजीशन रहेंगे तो आप हमेशा कष्ट में रहेंगे और आप डिसीज़न नहीं ले सकते हैं, आप लंबे समय तक टिक नहीं सकते हैं। तो जो भी पैसा है वो आपका जो फ्री पैसा है जिसको लंबे समय तक लगा सकते हैं वो लगाएं। यकीन मानिए आपकी वेल्थ हमेशा लंबे समय में ही बनेगी। इन्वेस्टमेंट का दसवां नियम है कि आपको अगर आप शेयर बाज़ार में या इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हैं तो आपको अपडेट होना भी बहुत ज़रूरी है। समय समय पे आप फाइनेंशियल जितनी भी न्यूज़ है वो देखिए, अपने नॉलेज को बढ़ाते रहिए। आजकल तो यूट्यूब पे और हर जगह इतने अच्छे ऑप्शंस हैं। आप अच्छा साहित्य पढ़िए और हर चीज़ पे खबर रखिए, आप लंबे समय तक टिके रहें। और ये दसों सूत्र को अगर आप मानेंगे, लंबे समय तक टिके रहेंगे, तो यकीन मानिए आपको अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारे ये वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। इसी तरीके की और वीडियोस पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते समय ये बेल बटन दबाना ना भूलें, ताकि सारी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपके पास मिले सबसे पहले। धन्यवाद।